आज हम बात करने वाले हैं अगर आपके फोन में कीबूर्ड शो नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फोन में Google Play Store को ओपन करिए Google Play Store को ओपन करने के बाद उपर सर्च बार पर किलिक करिए और यहाँ पर आप सर्च करिए Microsoft Keyboard और यहाँ पर Microsoft Keyboard सर्च करने पर ये वाला एप्लिकेशन आएगा जैसा कि देख सकते हैं Microsoft Swift की Keyboard तो इसे इंस्टॉल पर किलिक करके आप अपने फोन में इस एप्लिकेशन को इंस्टॉल करिए यहाँ पर इंस्टॉल करने के बाद ओपन पर किलिक करिए ओपन पर किलिक करके यहाँ पर आएगा Select Swift Key इस पर आप किलिक करिए किलिक करके नीचे देख सकते हैं यहाँ पर आएगा Microsoft Swift Key Keyboard तो इस पर किलिक करके इसे सलेक्ट करिए सलेक्ट करके finish up option पर किलिक करिए उसके बाद not now पर किलिक करिए यहाँ पर no पर किलिक करिए ओके पर किलिक करिए उसके बाद आपका setup complete हो जाएगा अब उसके बाद आप यहाँ से बाहर आ सकते हैं और चेक करिए अब आपके phone में keyword show होना शुरू हो जाएगा तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर ok करिए तो इस type से अपनी problem को आप ठीक करें वीडियो पसंदाई वीडियो को like करें हमारे channel को subscribe जरूर करें